हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes. Bihar floods, Bihar under water. Recently Indian Express में एक आर्टिकल आया है जो बात करता है why the state sees floods every year. चलिए समझते हैं। Bihar is flooded yet again. लोगों को शेल्टर्स में रहना पड़ रहा है, फूड पैकेट्स को एयर ड्रॉप किया जा रहा है, आप देख भी सकते हैं ऐसी इमेजेस सामने आई हैं, और लोग वल्नरेबल भी हैं टू वाटर बॉर्न डिजीजेस। तो यहां पे कहा जा रहा है north Bihar sees floods every year. Map भी आप देख सकते हैं नॉर्थ बिहार। ये आर्टिकल बात करता है दो कारणों की जिसकी वजह से ये रीजन फ्लड प्रोन माना जाता है। पहला रीजन है बिहार की ज्योग्राफी, समझेंगे। दूसरा रीजन है एक decade old solution that prove to be short sighted. क्या है समझेंगे। अब शुरू करते हैं बिहार की ज्योग्राफी से। बिहार को इंडिया का one of the most flood prone state माना जाता है। नॉर्थ बिहार में जो 76% पॉपुलेशन है वो फ्लड के थ्रेट में रह रही है। इसका रीजन यहाँ की रिवर्स को माना जा रहा है। अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पे रिवर्स आ रही हैं। अब कुछ रिवर्स ऐसी हैं जो स्नो फेड है, कुछ रिवर्स ऐसी हैं जो रेन फेड है। अब फ्लड्स की बात हो रही है, बहुत सारा पानी आ रहा है। आइदर कहा जा रहा है कि जो हिमालय से यहाँ रिवर्स आ रही है, आप देख सकते हैं नेपाल, ध्यान से देखिए तो जो हिमालय से रिवर्स आ रही है, अब हिमालय में ऑल्टीट्यूड है, वहां पे स्नो भी होगी, तो जैसे जैसे स्नो मेल्ट करेगी पानी इन रिवर्स से बिहार की तरफ आएगा। तो कुछ ऐसी रिवर्स हैं जो स्नो फेड है और कुछ ऐसी रिवर्स है कि जब यहाँ पे रेनफॉल होती है उनसे वो भर जाती हैं। यानी कि कुछ ऐसी रिवर्स हैं जो स्नो फेड हैं, कुछ ऐसी रिवर्स हैं जो रेन फेड हैं। इन सभी रिवर्स की वजह से जो है एक रिस्क ऑफ फ्लड्स यहाँ पे बना रहता है। जैसा मैंने आपको बताया कि हिमालयन जो रिवर्स है they flow down to the state. अब रिवर्स अपने साथ पानी के साथ साथ बहुत सारे सेडिमेंट्स भी ला रही हैं। हिमालयस जब भी हम पढ़ते हैं इंडियन ज्योग्राफी में, हम बात करते हैं ये यंग फोल्ड माउंटेन्स है, बहुत ही यंग टोपोग्राफी है, यानी सॉइल बहुत ज़्यादा मैच्योर नहीं होगी, बहुत ज़्यादा लूज सॉइल होगी। इसीलिए आप देखते हैं ये रिवर्स अपने साथ बहुत सारा लूज सॉइल, बहुत सारा सेडिमेंट्स भी लेके आती हैं। तो जब भी यहाँ पे पानी बढ़ेगा due to rain, so whenever the volume of water increases due to rain, तो रिवर्स जो है, रिवर्स सेडिमेंट्स ओवरफ्लो कर जाती हैं अपनी बैंक्स को और फ्लड का प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो पहला पॉइंट तो ये है। यहाँ पे एक जो रीजन और देखा जाता है वाटर लॉगिंग, पानी इकट्ठा भी होता रहता है।
अब इकट्ठा क्यों होता रहता है, मल्टीपल रीजंस देखे जाते हैं। For example embankment induced water logging, second point में समझाऊंगी। इसके अलावा यहाँ पे ना कुछ सॉसर शेप डिप्रेशंस भी देखे जाते हैं, कई कई जगह पे इन्हें टेक्टोनिक डिप्रेशंस भी कहते हैं। इनमें पानी भर जाता है, वाटर लॉग हो जाता है। कैटेगोरिकली रेनफॉल के सीजन में तो बहुत ज़्यादा ऐसा देखा गया है, कभी-कभी गर्मी के सीजन में यहाँ पानी नहीं भी होता, राइट। आप देखेंगे यहाँ पे कभी-कभी इनको मार्शी लैंड्स भी कहा जाता है। इनका लोकल नेम आप जरूर याद रखें, कभी-कभी स्टेट के एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो पानी का इकट्ठा होना, वाटर लॉगिंग भी यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। और मैं आपको एक बहुत स्पेसिफिक एग्जाम्पल समझाती हूँ जिससे आपको और बेहतर समझ में आएगा कौन सा पॉइंट। अब जब हमने बात की थी कि यहाँ पे दूसरा कारण क्या है फ्लड होने का, तो यहाँ बात हुई थी कि एक डेकेड ओल्ड सोल्यूशन दिया गया था जो बहुत बढ़िया नहीं रहा। यहाँ पर बात हो रही है 1950s की, कि उस समय सोचा गया कि ऐसा करते हैं, कोसी रिवर के आसपास एम्बैंकमेंट्स बना देते हैं टू कंटेन द फ्लो। लेकिन लॉन्ग टर्म में यहाँ पे एक प्रॉब्लम देखी गई। मैं आपको सिंपल शब्दों में समझाती हूँ क्या। अब लेट्स से रिवर पानी लेकर आ रही है। अभी हमने देखा कि हिमालयन रिवर्स में सेडिमेंट्स भी बहुत ज्यादा होते हैं, तो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में क्या होगा, पानी आएगा, सेडिमेंट्स आएंगे और बहुत दूर तक जो है सेडिमेंट्स फैल जाएंगे, राइट, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। लेकिन अब जब यहाँ पे रिवर के आसपास एम्बैंकमेंट्स बन गई तो लॉन्ग टर्म में क्या होगा कि सेडिमेंट्स उतने ज्यादा नहीं फैलेंगे और कहीं ना कहीं यहीं पर इकट्ठे होते रहेंगे। दैट मीन्स पहले मान लीजिए रिवर बेड यहां तक था, अब यहां पे सेडिमेंट्स इकट्ठे होते गए तो क्या होगा, जहां पे पहले पानी बहुत सारा आ रहा था अब वहां पे सेडिमेंट इकट्ठे हो रहे हैं। सेडिमेंट इकट्ठे हो रहे हैं मतलब कि पानी जहां बहुत ज्यादा पहले आ रहा था, अब क्योंकि सेडिमेंट्स बहुत ज्यादा हो गए तो पानी अब थोड़ा ही आएगा। अब पानी थोड़ा आएगा मतलब ओवरफ्लो हो जाएगा, लीडिंग टू फ्लड्स। इसीलिए यहां लिखा हुआ है, देखिए रिवर बेड राइज कर जाएगा, क्यों? क्योंकि सेडिमेंट जो है बढ़ते जा रहे हैं, अब कम पानी इकट्ठा होगा, making it prone to flooding. बहुत लॉन्ग टर्म में देखा जाएगा। इसीलिए कहा जा रहा है कि एक डेकेड ओल्ड सोल्यूशन जो लॉन्ग टर्म में एक प्रॉब्लम लेके आया। तो अब आप समझ रहे हैं, जब भी हम बिहार फ्लड्स की बात कर रहे हैं, ज्योग्राफी का इशू तो है ही है, हिमालयन रिवर्स का, वाटर लॉगिंग का, लेकिन ये जो एक सोल्यूशन देता था, ये वाला पॉइंट भी अपने आप में लॉन्ग टर्म में एक इशू क्रिएट कर गया। तो ये भी एक प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं पॉसिबल सॉल्यूशंस की। अब यहाँ पे देखें तो सरकार फ्लड मैनेजमेंट एंड रिलीफ पर खर्चा भी करती है।
तो अकॉर्डिंग टू दिस आर्टिकल अगर हम सॉल्यूशंस की बात करें तो दो वेज बताए जा रहे हैं। एक तो structural solutions, for example dams बनाए जाए पानी को स्टोर करने के लिए, एम्बैंकमेंट्स बनाए जाए, पर ये भी फुल प्रूफ नहीं है, अभी हमने इशू देखा, राइट। तो parallelly of course efficient solutions बनाए जा सकते हैं, लेकिन पैरेलली नॉन स्ट्रक्चरल सॉल्यूशंस भी हो सकते हैं, for example laws, policy, risk reduction, mitigation. अच्छा, ये ना बहुत स्पेसिफिक पॉइंट है, कल को आपको डिजास्टर मैनेजमेंट में क्वेश्चंस आते हैं फ्लड्स पे, तो ये भी एक बहुत अच्छा पॉइंट है जो आप लिख सकते हैं कि कहीं स्ट्रक्चरल सॉल्यूशंस हो, कहीं नॉन स्ट्रक्चरल सॉल्यूशंस हो। कभी आपको एथिक्स की केस स्टडी में ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाता है कि आप क्या करें, तो वहां पर भी आप इसको लिख सकते हैं, राइट। चलिए, अब यहां पे ये चीज भी रिकॉग्नाइज करनी जरूरी है कि बिहार की ज्योग्राफी तो हम नहीं बदल सकते, हिमालयन रिवर्स तो वहां आएंगी, इसीलिए बहुत जरूरी है to work on aspects like warning दी जाए, रिएक्शन टाइम बेटर हो, अवेयरनेस दी जाए, ट्रेनिंग दी जाए इन डीलिंग विद फ्लड्स। यहाँ पे फ्लड एटलस ऑफ बिहार भी कहती है कि एक रियलाइजेशन होनी चाहिए कि rational way of flood management हमेशा ही लेना पड़ेगा हमें, हम हमेशा ही मिनिमाइजिंग द रिस्क और डैमेज पर ही काम कर पाएंगे rather than formulating structural measures. क्यों? क्योंकि रिवर्स बहुत डायनामिक है, हमें नहीं पता आगे किस तरह के इश्यूज आएंगे। You have to understand कि ज्योग्राफी आप नहीं बदल सकते, है ना। अब मान लीजिए रिवर्स है, है ना, अब जितनी ग्लोबल वार्मिंग होगी उतना ग्लेशियर मेल्ट होके पानी आएगी, तो जो ये डायनामिक नेचर है रिवर्स का, इनको तो नहीं बदला जा सकता, लेकिन रैशनल वे क्या होगा, फ्लड मैनेजमेंट को बेटर किया जाए, रिस्क और डैमेज को मिनिमाइज करने पे काम किया जाए। तो ये भी ना बहुत स्पेसिफिक पॉइंट्स है, इनको भी आप आंसर्स में, कंक्लूजन में भी ऐड कर सकते हैं। तो इन चीजों पर भी ध्यान देना जरूरी है जब भी आप पढ़ाई करें। ऑफ कोर्स न्यूज समझना जरूरी है, पर जो पॉइंटर्स हैं, जो लर्निंग्स हैं, उनको कहीं जरूर मेंशन कर लें, राइट। तो that's it for the day. हमारे होलिस्टिक current affairs प्रोग्राम के बारे में आप जानते हैं और डिटेल्स के लिए आप हमारे नंबर्स पर जरूर कॉल करें। Thank you so much all of you, bye bye.